आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम इंपॉर्टेंट फंड्स की बात करेंगे। पहले मैंने सोचा ये बजट के साथ ही समझा दूं, क्योंकि बजट मैंने इससे पहले आप पता ही आपको बजट मैंने पूरा कवर किया, बहुत अच्छे से कवर किया, तो ये बजट में ही आता है, लेकिन मैंने सोचा कि इसको अलग से समझाऊंगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है। तीन तरीके के फंड होते हैं, Consolidated, Public Account और Contingency. आज के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे। देखिए सरकार को जब पैसा चाहिए तो भैया कहां से निकालेंगे? कहीं ना कहीं से तो निकालेंगे ना। फंड्स होते हैं तीन तरीके के। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। Consolidated fund of India, article याद रखिए दो में Consolidated fund और Public Account fund. 266 वन में Consolidated Fund of India है, 266 टू में Public Account fund और 267 में Contingency fund. Consolidated का मतलब क्या है? रटिए नहीं, बस नाम देखिए। Consolidated का मतलब है, होता क्या है जनरल मीनिंग, सब कुछ इकट्ठा कर दो, सब कुछ एक जगह पे इकट्ठा कर दो। तो भैया Consolidated Fund of India यही मेन Funds of India होता है। सरकार मेन जो पैसा है, जो Income Tax है, Central Excise, custom, non tax revenue, भैया जो भी चीज है consolidated fund, taxes and non tax revenue जो है, यहां से जो सरकार की इनकम होती है ये सब इसी में जाती है। तो सबसे पहले Consolidated Fund of India से हम निकाल क्या सकते हैं? देखिए ये सारी जो चीजें हैं ये है expenditure made from the consolidated fund of India. एक होता है चार्ज्ड expenditure. अब दोनों में फर्क क्या होता है? चार्ज्ड expenditure की बात करें तो इसमें सैलरीज आ जाती हैं। किसकी salaries? Chief justice of India, president की सैलरीज, यूपीएससी के मेंबर, कैग की सैलरी। तो ये जो बड़ी बड़ी पोस्टेड पोस्ट होती है ना, इन सबकी सैलरी। भाई आप खुद ही बताइए कि जब आप अपनी कंपनी से सैलरी लेते हैं तो क्या वोटिंग होती है वहां पे? नहीं ना। तो Consolidated Fund of India ये जो चार्ज्ड expenditure है ये आपको ऐसे ही मिलता है, इस पे वोटिंग नहीं होती है। जो सैलरीज होती है इस पे कोई वोट नहीं होता है, लेकिन इन सारी चीजों पे इसको कहते हैं expenditure made from the consolidated fund of India. तब आपको बकायदा एप्रोप्रिएशन बिल्स चाहिए, ठीक है। एप्रोप्रिएशन बिल्स जब पास होंगे, एप्रोप्रिएशन एक्ट बनेगा और तब वोटिंग होगी। मतलब जो expenditure made from the consolidated fund of India, charge expenditure को छोड़ के अगर आपको पैसे निकालने हैं तो वोट करना पड़ेगा। मतलब Consolidated Fund of India पैसे यहां से निकालने के लिए सरकार अगर पैसे यूज करेगी तो उसको वोटिंग चाहिए होती है, यहां पे Parliament की authorisation चाहिए होती है। ऐसे ही आप पैसे यूज नहीं कर सकते, निकाल नहीं सकते, और जब वोटिंग आपके फेवर में होगी तभी पैसे निकाले जाएंगे।
समझ रहे हैं? लेकिन इसमें वही चीज है ना, consolidated fund of charge expenditure इसमें नहीं आता। चार्ज expenditure पे कोई वोटिंग नहीं होगी क्योंकि वो सैलरीज आ रही है। सैलरी सरकार अपने लिए थोड़ी ना यूज कर रही है, लेकिन अगर सरकार अपने लिए पैसा निकाल रही है तो उसमें वोट होगा। समझ रहे हैं? तो इतना आप याद रखिए। और सरकार यहां से ही अपना पैसा भी, मतलब अगर पैसा जैसे लोन को वापस करना है तो Consolidated Fund of India से निकाला जाता है। समझ रहे हैं? अगर पैसा इसमें से निकालना है तो Parliament में वोट किया जाता है, वोटिंग होती है, तो Parliament का authorisation चाहिए होता है। याद रखिएगा Consolidated Fund of India में। समझ रहे हैं? तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं इसमें क्या क्या, ऑल दी रेवेन्यू, जो रेवेन्यू भारत सरकार रिसीव करेगी, ठीक है, वह Consolidated Fund of India में क्रेडिट होंगे, इसमें जाएंगे। लोन्स पे जो पैसा कमाएगी, ठीक है, जो इंटरेस्ट, वो Consolidated Fund of India, जो treasury बिल दे के पैसा कमाती है वो इसमें जाते हैं। लोन को अगर रीपे करना होता है तो वो Consolidated fund, यानी कि यही मेन Funds of India होता है। स्टेट का भी अपना Consolidated Fund of India हो सकता है, प्रोविजन सेम रहेंगे। ये चीज आप समझे, बहुत बढ़िया। दूसरा देखते हैं हम Public Account fund. देखिए Public Account fund जो Consolidated Fund of India में नहीं आएगा वो Public Account fund में जाएगा, और इसमें Parliament की authorisation नहीं रिक्वायर्ड है, मतलब इसमें वोटिंग नहीं है। समझ रहे हैं? तो भैया जो भी पैसा Consolidated Fund of India में नहीं, मतलब other than the Consolidated Fund of India, वो Public Account fund में जाता है। अब ये कौन सा पैसा होता है दोस्तों? रेमिटेंसेस, ठीक है, बाहर से जो पैसा आता है ये इसमें जाता है, ठीक है। जो हमारे डेट्स होते हैं उसको क्लियर करने के लिए हम Public Account fund से निकाल सकते हैं। जो डिपॉजिट्स या जो एडवांसेस होते हैं वो Public Account fund से हम निकाल सकते हैं। समझ रहे हैं? Provident fund deposit, judicial deposit, savings bank deposits, departmental deposit, remittances and so on, ये सब Public Account fund में होता है। और ये एग्जीक्यूटिव मोशन होता है, ठीक है ना, यानी कि यहां पे ये एग्जीक्यूटिव मेंटेन करते हैं, नेता लोग जो लेजिस्लेचर्स होते हैं वो मेंटेन करते हैं। तो भाई जाहिर सी बात है इसमें Parliament की अप्रूवल चाहिए ही नहीं, ठीक है। जिस तरीके के बैंक के ट्रांजैक्शन होते हैं, बैंक में क्या है, आपको पैसा चाहिए, आप गए बैंक से अपने अकाउंट से पैसा निकाल लिए, सरकार को पैसा चाहिए Public Account fund में जाओ निकाल लो, ठीक है। तो यहां पे Parliament की अप्रूवल नहीं चाहिए होती है। अब Contingency Fund of India की बात करते हैं, ठीक है। Contingency Fund of India दोस्तों, ये कोई इंपॉर्टेंट, अगर मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आ गई, ठीक है, इसका जो फिक्स्ड फिक्स्ड कॉर्पस होता है 500 करोड़ होता है। 500 करोड़ रुपए में से आप Contingency Fund of India में, मतलब 500 करोड़ तक आप Contingency Fund of India से निकाल सकते हैं। ये फिक्स्ड कॉर्पस होता है, इतना पैसा इसमें मेंटेन रहता है, है ना।
तो अभी आप क्यों निकालेंगे? जब कोई आपदा आ गई, जैसे बाढ़ आ गई, कोई डिजास्टर आ गया, कोई बहुत इमरजेंसी आ गई, तब आपको Contingency fund of India से पैसा निकालना पड़ेगा, आप निकाल सकते हैं, ठीक है। इसमें भी authorisation ऑफ Parliament चाहिए होता है, लेकिन expenditure के बाद, ठीक है, expenditure के बाद आपको Parliament का authorisation चाहिए होता है, और ये प्रेसिडेंट मेंटेन करता है, ठीक है ना, ये प्रेसिडेंट, ये राष्ट्रपति जो है वो मेंटेन करता है, ठीक है ना। हालांकि प्रेसिडेंट के बिहाफ पे जो फाइनेंस सेक्रेटरी है वो मेंटेन करता है, लेकिन ये प्रेसिडेंट के पास ही होता है पैसा, ठीक है। तो ये चीज है। अब इसमें देखिए तीनों में फर्क क्या है, याद रखिएगा कि यहां पे भी एग्जीक्यूटिव एक्शन होता है, ठीक है, इसमें भी एग्जीक्यूटिव एक्शन, इसमें भी पैसा आसानी से निकाला जा सकता है, लेकिन तभी जब आ, कोई बहुत इंपॉर्टेंट या बहुत इमरजेंसी आ जाए, ऐसे नहीं, है ना। तो ये तीनों चीजें। अब देखिए इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा Consolidated Fund of India, ठीक है। इसमें जो Parliament का authorisation होता है वो प्रायर टू expenditure, ठीक है, पैसे निकालने से पहले, लेकिन यहां पे after the expenditure contingency fund of India, और Public Account में तो कोई authorisation रिक्वायर्ड ही नहीं है, ठीक है। तो ये तीनों फंड्स थे। I hope इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। Consolidated याद रखिएगा यही मेन फंड होता है। Consolidated के अलावा जो पैसा जाता है वो Public Account fund में। Contingency fund किसके लिए होता है? जब इमरजेंसी आ जाए। समझ गए? खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।